Namaste dear students, welcome to all. स्वागत है आप सभी का PT education पे एक बार फिर से। मेरा नाम है Rahul Hans Chaudhary और आज है हमारा सेशन नंबर 171। तो 171 सेशन हम लोग कर चुके हैं, मतलब 170 कर चुके हैं, 171 करने जा रहे हैं। पीटीज न्यूज़ अफेयर्स में आज का जो हमारा टॉपिक है, आज हम बात करेंगे थोड़ा फॉरेन रिलेटेड। तो चाइना ने एक DAM DIPLOMACY अभी निकाली है, चीन की तरफ से ये खबर आई है कि they are going to put a dam diplomacy. क्या है ये CHINA'S DAMS DIPLOMACY? रिलेटेड है आपका current event of national and international importance, India and world geography से भी, साथ ही साथ भारत और उसके पड़ोसी देशों के बीच के रिश्ते। और मेंस के अगर पेपर की बात करें, मुख्य परीक्षा की बात करें, तो उसमें जीएस पेपर 1 से रिलेटेड है और पेपर 2 से रिलेटेड है, पॉलिसी से भी रिलेटेड है। देखेंगे इस पे भारत सरकार का क्या मतलब आ, उनकी क्या इस पे प्रतिक्रिया रहती है, क्या उनका रिएक्शन रहता है इन चीज़ों को लेकर, क्योंकि चाइना ने अभी क्या किया है, चाइना ने अभी अपनी 5 ईयर प्लान की जो है पॉलिसी वो लॉन्च कर दी है। एक एक करके देखते हैं क्या मतलब मस, मसला है, what are the key issues here. तो पहले पॉइंट को अगर हम समझे तो चाइना ने अपने न्यू 5 ईयर प्लान को ड्राफ्ट किया है, कब से कब तक, 2021 से 2025 तक, जिसमें उन्होंने परमिशंस दी हैं कि वो पहली बार जो है वो डैम बनाएंगे, बांध बनाएंगे किस एरिया में, तो lower reaches of Brahmaputra river, lower reaches of Brahmaputra river. अब लोअर रीचेज ऑफ ब्रह्मपुत्र में बनाएंगे तो भारत को क्या खतरा है, भारत को ये खतरा है कि जो लोअर रीचेज है उसका जो बॉर्डर इलाका है वो अरुणाचल प्रदेश पे आके लगता है और साथ ही साथ कुछ और डाउन स्ट्रीम्स, कुछ नदियां हैं उन पे भी लगता है। तो अगर ये लोग लोअर रीचेज में बनाएंगे, जैसा कि उन्होंने अपनी ड्राफ्ट पॉलिसी में बताया है, तो ये तो एक बेसिकली बॉर्डर एरिया को मतलब तोड़ने की बात हो गई, राइट। ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में यारलंग जांगबो कहते हैं और चाइना में सांगपो कहते हैं, ध्यान रखिएगा, चाइना में क्या कहते हैं, सांगपो। वहीं बांग्लादेश में इसे जमुना कहा जाता है। बांग्लादेश की जमुना जो है वो कौन है, ब्रह्मपुत्र नदी। तो चीन के इस ड्राफ्ट पॉलिसी के कारण अब थोड़ी सी जो है गतिविधि, थोड़ी सी भारत सरकार की जो पॉलिसीज है उसमें थोड़ी सी चेंज हो जाएगी। अभी तक कुछ प्रतिक्रिया इस पे आई नहीं है हाल फिलहाल, देखते हैं कि मिनिस्ट्री इसको लेके क्या बातें करेंगी। और क्या चाइना ने ऐसा पहली बार किया है? नहीं, 2015 में भी चाइना ने कुछ ऐसा ही किया था। उन्होंने अपना पहला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो है वो जांगबू में बनाया था, तिब्बत में। आपको पता ही है तिब्बत जो है वो टार है, तिब्बत ऑटोनोमस रीजन, राइट। तो वहाँ पे उन्होंने अपना पहला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बनाया था, जिस और 3 और डैम्स बनाए थे जिनका नाम था दागू, जियाक्सू, जियाचा और कुछ अपर और मिडिल लेवल के मतलब क्षेत्रों में उन्होंने ये सारी चीज़ें बनाई थी। तो ये कुछ नाम आप याद रखिएगा, दागू, जियाक्सू, जाचा। कहीं कई बार सवाल ऐसे भी आ सकते हैं कि recently Dagu, Jiaxu and Jiacha are in the news, what are these, what are they. तो basically they are the dams formed by China. तो 2015 में भी ऐसा किया, जिसको लेके मतलब भारत सरकार ने इसमें मतलब एक प्रतिक्रिया जाहिर की कि नहीं ये मतलब अच्छा अच्छी बात नहीं है इस तरीके की बांधों को बनाना, वो भी ऐसे डिस्प्यूट प्रोन इलाके में और किसी के टेरिटोरियल जो चीज़ें हैं, क्षेत्र हैं, उन पे मतलब अपना अधिकार जताना, तो ये अच्छा नहीं है इंटरनेशनल पीस के लिए भी और और भी बहुत तरीके के डेवलपमेंट्स के लिए भी। तो चीन ने ऐसा नहीं है कि पहली बार किया, 2015 में भी किया था, राइट। और अब फिलहाल अपनी जो पॉलिसी उन्होंने ड्राफ्ट की है उसमें भी कुछ ऐसा ही इन्होंने बोला है। अब इसमें इश्यूज़ क्या क्या है, चीन ने जो ऐसा कहा है तो इसमें इश्यूज़ क्या है। पहली इशू तो ये है कि चीन जो है बदमाश है, मतलब कि वो अपने जो इन्फॉर्मेशन है, अपने प्रोजेक्ट्स की जो इन्फॉर्मेशन है बहुत कम रिलीज़ करता है। उनके क्या लॉन्ग टर्म प्लान्स है किसी को नहीं मालूम होते। तो जब कुछ रिलीज़ ही नहीं कर रहा तो मतलब थोड़ा सा इंसान को सावधान रहने की ज़रूरत होती है। चाइना इसमें यह भी कर सकता है, अगर वो लोअर रीचेज़ में ब्रह्मपुत्र जैसे के लोअर रीचेज़ में अगर वो बाँध बनाए गए, ब्रह्मपुत्र के लोअर रीचेज़ में अगर वो बाँध बनाएँगे तो उसका बॉर्डर इलाका अरुणाचल प्रदेश से लगता है, तो उसमें क्या होगा कि वो पानी को मैनिपुलेट कर सकते हैं, वाटर रिसोर्सेज को। और साथ ही साथ भारत को जैसे अभी गर्मी आ जाएगी तो गर्मी में भारत को पानी से मतलब वंचित रख सकते हैं, या फिर मानसून का सीज़न हुआ तो इतना ज़्यादा पानी उन्होंने रिलीज़ कर दिया कि जिससे बाढ़ वगैरह आने की जो है संभावना बहुत पैदा हो जाए, तो आसपास के जो गाँव इलाके हैं वो बहुत मतलब दयनीय स्थिति में रहेंगे। तो ये कुछ की इश्यूज़ हैं। क्या भारत के साथ चीन की कोई वाटर ट्रीटी है? तो एट प्रेजेंट तो कोई भी वाटर कॉपरेशन ट्रीटी भारत सरकार और चीन के सरकार के बीच में नहीं है। लेकिन इन्होंने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग 2002 में साइन किया था, जहां पर इन्होंने अपना हाइड्रोलॉजिकल डेटा शेयर किया था और जिसको एक्सटेंड किया गया 2013 में फिर से। तो 2002 में साइन किया था फॉर हाइड्रोलॉजिकल डेटाज, कुछ डेटा को लेके, और 2013 में इसको एक्सटेंड किया था। लेकिन अभी हाल फिलहाल कोई वैसी ऑफिशियल ट्रीटी जो है वाटर कॉपरेशन ट्रीटी वो इंडिया और चाइना के बीच में नहीं है। तो ये भी बहुत एक की स्टेटमेंट है जिसको आपको याद रखना है, ऐसे स्टेटमेंट बना के पूछे जा सकते हैं, राइट। अब बात करते हैं ब्रह्मपुत्र की, क्योंकि ज्योग्राफी आई है, ब्रह्मपुत्र का नाम आया है, तो थोड़ा ब्रह्मपुत्र के बारे में भी थोड़ा पढ़ लिया जाए। ये चाइना की पूरी DAM DIPLOMACY है कि कैसे कैसे उन्होंने क्या किया है। वीडियो को पॉज करके आराम से अपना पढ़ लीजिएगा। अब ब्रह्मपुत्र नदी की बात करें तो one of the largest rivers in the world और पांचवें रैंक पे आती है with respect to its average discharge. इसका ओरिजिन कहाँ है? तो जो इसका ओरिजिन है वो कैलाश के जो रेंजेस हैं, चेमायुंगदुंग ग्लेशियर तिब्बत में, वहाँ पे से इसका ओरिजिन है और ईस्ट ऑफ मानसरोवर लेक में पड़ता है। इसका जो मुहाना है, जो माउथ है, वो कहाँ पर है? वो बे ऑफ बंगाल में है, यानी बंगाल की खाड़ी में है। ये भारत में अरुणाचल प्रदेश में एंटर करती है और किस नाम से एंटर करती है? तो दिहांग नाम से ये एंटर करती है, ये आपको ध्यान रखना है। अरुणाचल प्रदेश में ही आती है, ध्यान रखिएगा। लोअर रीचेस जहाँ पे चीन ने मतलब अभी अपने ड्राफ्ट पॉलिसी में कुछ किया नहीं है, ड्राफ्ट होने से बोला है कि हम बनाएंगे, राइट। तो अरुणाचल प्रदेश में दिहांग नाम से ये एंटर करते हैं और एक इनका ग्रेट बैंड है जो नामचा बरवा पे होता है। नामचा बरवा जो है मतलब लास्ट पॉइंट है हिमालयस का, तो वो भी आप देख लीजिए। और साथ ही साथ आसाम तक आते आते दिहांग जो है वो दिबांग और लोहित नदी से मिलकर पूरा ब्रह्मपुत्र आसाम में बना देता है। तो बेसिकली आप कह सकते हैं कि ब्रह्मपुत्र की ये तीनों ट्राइब्यूटरीज हो गई। मैं आगे आपको दिखा भी दूंगा और कौन कौन सी ट्राइब्यूटरीज हैं, जैसे दिहांग है, दिबांग है, लोहित है। एक बार यूपीएससी के परीक्षा में पूछा भी गया था लोहित के बारे में।
इसको यारलंग जांगबो कहते हैं और सांगपो कहते हैं। तिब्बत में तो यारलंग जांगबो और चाइना में सांगपो कहते हैं, और जमुना कहते हैं कहाँ पे, बांग्लादेश में, राइट। अब इनके कुछ ट्राइब्यूटरीज को देख लेते हैं। अब जो ब्रह्मपुत्र है वो किससे बाउंडेड है, तो नॉर्थ में ये बाउंडेड है हिमालय से, ईस्ट में बाउंडेड है पटकाई हिल से, और आपका साउथ में है आसाम रेंज ऑफ हिमालय हिल्स, और अगर वेस्ट की बात करें तो हिमालय और रेंज के साथ ये पूरे तरीके से बाउंड है। कुछ इंपॉर्टेंट ट्राइब्यूटरीज हैं इनकी, जैसे कि लोहित, दिबांग, सुभानसरी, जिया भराली। एक बार सुभानसरी भी पेपर में आ चुका है तो ध्यान रखिएगा। धानसरी, मानस, टोरसा, सांकोस, तीस्ता। तो ये जो है इनकी राइट ट्राइब्यूटरीज हैं, मतलब इस नदी के जो राइट तरफ जो फ्लो करते हैं तो राइट ट्राइब्यूटरीज हैं ये। किस नदी की? ब्रह्मपुत्र नदी की। लेफ्ट में जो है आपका नाम है बुढ़ी दिंग, देसांग, दिखो एंड कॉपिली। तो ये जो है ये इनकी लेफ्ट ट्राइब्यूटरीज हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। क्लियर? तो ये कुछ आज की जो न्यूज़ थी चीन से संबंधित। आज का फैक्ट, फैक्ट ऑफ द डे कि अभी हाल फिलहाल फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट 2021 लॉन्च किया गया है। फूड वेस्ट कि क्योंकि बहुत सारे लोग खाना शादी ब्याह में आप देखते ही हैं कि जितना खाना बनता है उससे कई ज़्यादा तो बर्बाद हो जाता है। तो ये रिपोर्ट रिलीज़ कौन करता है, तो UNEP, United Nation Environment Programme इसको रिलीज़ करती है। साथ ही साथ इंटरनेशनल वुमेन डे 8 मार्च को हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। इस बार का जो थीम था वो था चूज़ टू चैलेंज। इस बार का जो थीम चूज़ किया गया है, क्या क्या लिया गया है, चूज़ टू चैलेंज, क्योंकि चैलेंज ही अगर आप लेंगे तो उससे फिर आपकी ग्रोइंग कैपेसिटी, आपकी जो पोटेंशियल है वो निखरती है। तो ये इस थीम का ये मतलब था। तो ये दो फैक्ट मैंने आज आपको बता दिए, एक food waste index report 2021 and international women day 8 March of every year. Economic cracker course शुरू हो चुका है, अभी तक अगर आपने एनरोल नहीं किया है तो आइए खुद को एनरोल कीजिए। Wonderful sessions are going on, और किसी भी तरीके की परेशानी के लिए दिए हुए हेल्पलाइन नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको एनरोल करना है तो ये लिंक है, learn and be confident with economy like a boss. PT के सब्सक्रिप्शन कोर्सेज ऑन है, CA booster premium level 1 and power of 10 level 2, जिसमें आपको बहुत अच्छे अच्छे इंसाइट्स और एनरिच कंटेंट मिलेगा। आइए एनरोल कीजिए अगर अभी तक नहीं किया है। साथ ही साथ Current Affairs की एनुअल कंपाइलेशन बुक स्टोर पे लॉन्च हो चुकी है, तो बुक को डाउनलोड करके पढ़ना ना भूलें। हम मिलेंगे अगले सेशन में, टिल देन टेक केयर, नमस्ते, जय हिंद।